सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्नलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए नमश्कार दुस्तों मैं गौरव आपका बहुत बहुत सवागत करता हूँ अपने चैनल टेक्निकल गुरुजी के एक और बहुती फ्रेश कमाल एपिसोड में और यहांपे बहिया यह जो वीडियो है इसकी डिमांड आप कर रहे थे पिछले काफी काफी टाइम से तो मुझे आगे जल्दी दोस्तों इस वीडियो में और चलिए शुरू करते हैं दोस्तों यहां पर यह है मेरा में बैक पैक जिसको मैं करता हूँ अमने साथ हमेशा कैरी ट्रावलिंग के दौरान या अगर मैं कभी भी लंबे समय के लिए कहिए अगर मैं बाहर ट्रैवल कर रहा क्योंकि इसमें वो सारा समान मौजूद है जिसके चलते हैं मैं आपके बना सकते हूँ वीडियो कहीं पे भी कहीं से भी तो यह है दोस्तों मेरा में बैक पैक तो आज जार इसी को अन्बॉक्स करते हैं दिखते हैं क्या निगलता है इसके अंदर से और यहां पर आगर दोस तो आप उन सभी को बड़े आराम से सेफली कर सकते हैं और उसको करने की बात पर यहां पर साइड में मैंने करी किया है अपने इस ट्राइपॉड को तो यहां पर मैंने इसको काफी सिक्यूरली फिट किया है ताकि भाईया वो कहीं निकल के गिरना जाए और क्योंकि आराम से सैट से कैरी कर सकते हैं मैं यहां पर त्राइपड्स को भी लगा लगा लेता हूं और यहां पर यह दूसरों हुजा वरूपर आपको मिलता एक रीजाप है तो यह है काफी एची कॉलड़ी का है है वो भी ऐलुमिनियम का है साथ में तो यह काफी स्टर्डी है और काफी बढ़िया तरीके से आप उपने कैमरों गृप कर पाते हैं और यह थोड़ा सा कर सकते हैं इस वेल्क्रो को ताकि तोड़ा टाइटली फिट हो जाए और अगर आप ट्राइपॉड केरी नहीं करते हैं तो यहां पर नीचे जो क्लिप है अगर आप उसको बाहर निकाल देते हैं तो उसके बाद में ऑप्शन क्या बनता है कि यहां पर आप इसको भी निकाल के लिए तो इसके अलावा बैग में आपको दूसरी तरफ का जो सेक्शन मिलता है यह वाला ना यह बड़ाई कमाल सेक्शन है जहां पर अभी हाला कि इसके अंदर आप कुछ देख नहीं पाएंगे क्योंकि यह अंदर से पूरा का पूरा खाली है लेकिन अगर आपने यहा काम पूरा हो जाएं तो बाद में अभी ही पिर इपने कैमरा को वापिस रख दीजिये और इसके अलावा दोस्तों यहां पर यह जो जिप है इसमें है इसका रेन कवर कि अगर आप कहिं बारिश में घर जाएं तो आप इस रेन कवर को निकाल के अपने बैग पर चढ़ा ल यह काफी सॉफ्ट है और आपको तरह तरह की आपको तरह तरह की आपको अच्छी बात है लेकिन अच्छी बात क्या नहीं है मतलब वो अच्छी भी है हाला कि कि यहाँ पर आपको पीछे की तरफ ने एक चोर पॉकेट मिलती है कि अगर आप इसको खोलेंगे ना तो जगह इतनी है कि आप अपना वालेट वगरे कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर आपको पैडिंग थिक है ना तो वो आपकी कमर में गड़े दो सेक्षेंज जो कि एक है यह पॉकेट और दूसरी है यह वाली पॉकेट यह पॉकेट मेरे लिए सबसे जरूरी है विकाज इसके अंदर जो समान है वो सबसे ज़्यादा काम आता है ट्रैवलिंग के दौरान और यहाँ पर दोस्तों मैं केरी करता हूं बेसिकली अपना और वालेट अभी पासपोर्ट तो हिया स्टेंडर्ड है वो तो आपको चाहिए उसके बिना आप कहीं पर जाने सकते लेकिन दोस्तों यह जो वालेट है यह मैं अभी भी ओल्ड स्कूल वालेट करता हूं मेरे पास में मतलब सैमसंग पे जब था सैमसंग S9 में तो मैं बड दूनिया में चल जाते हैं सभी जगह पर तो यह आता है मेरा यह पहला सेक्षिन इसके लावा इसके अंदर कुछ भी नहीं है यहां पर दूसरा सेक्षिन है यह भी मेरा एक गोटू सेक्षिन है जहां पर ऐसी चीज़े जिनके शायद मिनको इंस्टेंटली ज़ुरत और मुझे ना बड़े वाले हेडफोन का शौक नहीं है इसलिए मेरे को कहरी करता हूं साथ में उस तो मेरे पास में यह भी है जो कि है आपल के एरपॉड्स और यह तो भी बहुत ही कमाल प्रोड़क्ट है लेकिन बैटरी बगारे कभी अगर मर जाए या अगर आपको ब्ल बेसिक पहला सेक्शन अभी इस बैग में आपको यहां पर सेक्शन मिलता है उसमें होता क्या है कि यह जो क्लिप है यह आप नॉर्मली इसको ऐसे बंद रखेंगे और यह जो क्लिप है आप इसको बंद रखेंगे तो जो पहला सेक्शन अगर आप खोलेंगे यहां से तो व जहांपे अगे अगर आप दुनिया में कहीं भी करी करते हैं For example अगर आप यहाँ पर यूएस ट्रेवल कर रहे हैं तो अपने यूएस की पिन नखा लीजिये आप जा रहे है अगर आफ यूरप तो यूरोपियन सिस्टम बहर आ गए आप जाते हैं अगर यूके तो यूके व काफी कमाल तरीक से चार्ज कर देखे आपके प्रड़क्स को तो यह मैं कर्यारी करता हो इने साथ में इसके अलावा दोस्तों यहां पर यह जो है आप जानते हैं क्या है यह है DJI Mavic Air ट्रोन और ड्रोन के साथ में यहीं पे उसका है यह कंट्रोलर तो यह है बेसिकली ड्रोन का समान इसके अलावा जो मैं कैरी करता हूँ चीजें वो हैं दोस्तों यह बेसिकली दो पावर बैंक्स दो इसलिए क्योंकि यह जो थोड़ा चोटा है आलगी सी कैपैसिटी है दसधार एमेज की और यह है दोस्तों बीसदार एमेज का यह है श्राउमी का यह है अंकर का दोनों ही दोस्तों यहाँ पे कॉलकॉम कुछ चार्ज को सपोर्ट करते हैं लेकिन यह थोड़ा छोटा है अगर आप वो compact चीए तो आप ये carry कर लो दिक्कत क्या है यहाँ पे सिर्फ एक ही USB port है इसमें आपको मिलते हैं दो-दो USB port तो ये एक 10,000 और 20,000 image के power banks साथ में इन ही के साथ इस्तमाल आने के लिए कुछ cables जो की छोटी केबल है ये बहुती USB type C के अगर आपको phone से attach करना है तो ये इस cable से आप काम चला सकते हैं साथ में ये जो cable है ये थोड़ी सी बड़ी है लेकिन ये काफी अच्छी quality की है जहां पे जो end है वो है lightning और micro USB दोनों का ही combination तो ये मैं cable काम में लेता हूँ दो quickly ताकि मैं उनको access कर पाऊं इसके अलावा दोस्तों यहां पे जो चीजें है वो है एक ये जो की है GoPro Hero 5 कभी-कभी इसकी जुरूद पढ़ जाती है कुछ शॉट्स लिए दूस्तों ये camera भी साथ में रखता हूँ मैं हमेशा है अपने साथ क्योंकि जरूरी नहीं कि आप multiple options होने चाहिए तो इसलिए GoPro भी मेरे पास में होता ही है इसके अलावा दोस्तों यहां पे मेरे पास में है ये काफी अलागी पुरानी होगे इसको भी upgrade करने टाइम आ गया है तो ये है WD की basic hard drive जो की है 2TB की इसके अलावा यहां पे मेरे पास में दोस्तों जो मैं चीजें है दूसरा इस तरफ है और इसको मैं अटैच कर सकता हूं अपने iPhone के साथ में और उसके बाद में अटैच होने के बाद में फोटो वगरा में क्लिक कर पाता हूं तो यह हो गया है मेरा basic 360 degree camera और इसके अलावा जो मैं carry करता हूं समान वो है यहां पे नीचे यह तो यह हैं दो दूरी है तो तरह तरह के memory cards जो काम में आते हैं अपने footage को record करने के लिए बाद में store वगरा करने के लिए तो यह दोस्तों main section अभी अगरा कुद है दूसरे section में तो आप इसको यहां से open करें और यहां से open करें और उसके बाद में आप जिप से basically इस दूसरे section को देख पाए जहां पर यह है मेरे पास में मेरी smart watch Samsung Gear S3 इसके अलावा यहां पर मैंने carry किये हैं अपने साथ दो phones जो की है यह one plus six Avengers edition और साथ में Google का pixel to excel इनको मैं mainly use करने रहा हूं जो मेरा main phone है दोस्तों वो यहां पर यह है setup कि यह एक है iPhone 10 दूसरा है Porsche design Mate RS लेकिन क्योंकि यार इसका जो camera pixel का वह काफी कमाल है तो कभी कभी camera के लिए मैं उसको कामे लेता हूं उसके लावा one plus के साथ में मैं इस phone के लिए कुछ काम कर रहा हूं अभी कुछ मैस्का camera घ्र टेस्ट कर रहा हूं चेक कर रहा हूं कि कैसा यह one plus का phone तो इसलिए यह भी मेरे पास में है तो यह मतलब extra devices अ expand कर सकते हैं तो इसकी जो capacity है वो आप instantly भढ़ा सकते हैं तो इसलिए ये जिप काफी interesting है अभी ये आता है main section कुछ ऐसा और ये दोस्तों ऐसा इसलिए है कि यहां पर भी आपको option मिलता है कि आप को tablet carry कर सकते हैं और जो पीछे का section है उसको बाहर से भी add कर सकते हैं तो यहां पर हो गया है यह वाला section कि आप उसको बाहर से खोल के निकाल लेंगे अपने समान को और यह आता है मेरा main समान यहां पर बहुत सारे दूस्तों आइटम से इस तरफ कोने में हैं कुछ cables वगरे जहां पर यह हो गई है मेरे पास में वापिस से type-c cable साथ में एक और type-c cable है एक और अगर camera की बैटरी तो चार्ज करना तो यह है एक छोटे camera की battery charger उसके अलावा यहां पर यह है मेरे पास में एक card reader in case laptop का card reader खराब हो जाए तो एक USB वाला card reader होना चाहिए जो कि एकदम generic सा card reader है साथ में दोस्तों यहां पर यह है pouch मेरे mic के लिए जिसे मैं फिलाल इस video को record कर र एकी cable से इन दोनों को charge कर सकता हूं तो यहां पर यह बड़े camera के लिए चोटे camera के लिए साथ में है यह adapter मेरे macbook के लिए तो यह है दोस्तों बड़े वाला 85 watt का 15 inch macbook pro के लिए charging adapter उसके अलावा यहां पर मेरे पास में एक और चीज है और वो है यह और यह basically एक charger है जिसके पर यह है रोड का माइक रोड का वीडियो माइक प्रो प्लस इसका यही पूरा नाम है तो यह दोस्तों माइक काफी कमाल microphone है इसके अलावा साथ में यहां पर एक छोटा tripod है अगर कभी छोटा कुछ tripod पर लगा कर शूट करना हो तो यह ट्राइपड जो काफी अच्छे से का काम आजाता है साथ में हैं यह इधर मेरा camera छोटे वाला जो कि यह Canon का G7 X Mark 2 तो इसको में में साथ में मिश्या करी करता हूं इसके अलावा दोस्तों यहां पर यह जो section है इस तरफ आप अगर देखेंगे तो आपको मिलेगा मेरा एक lens और जो lens है वहाला कि इसकी packing दूसरी है लेकिन यह lens में यूज करता हूं Canon का 10-18mm अगर मैं कुछ vlog और शूट कर रहा हूं वरना इसके अंदर होता है मेरा Sigma का 18-35 जिस lens से मैं अभी currently वीडियो को शूट कर रहा हूं और यहां पर दोस्तों यह जो section था यह वो section है जहां पर आप बड़े आराम से अपने camera को रख सकत हैं और उसके बाद में यहीं बाहर सेक्सेस कर पाएंगे अब आप सोच रहे हैं कि मेरा laptop कहां पर है तो यहां पर दोस्तों laptop है उसके लिए मुझे मिलता है side में एक compartment जो की bag में इस तरफ आता है यहां पर और यह दोस्तों compartment है इसके अंदर है मेरा laptop और यह है वो section जहां पर आपको काफी अच्छी padding मिलती है और आप basically side से में laptop को quickly release करने के बाद में निकाल सकते हैं मैंने section में करी बार दो दो laptops को भी carry किया है लेकिन यह है दोस्तों मेरा main laptop जिसको मैं traveling के दौरान काम में लेता हूं जो मेरी main machine हालां कि वो है latest model दोस्तों macbook pro का 15 inches वाला लेकिन उसको मैं more or less as a desktop काम लेता हूं लेकिन यह जो है ना traveling में काम जादे इसलिए आता है because यहाँ पे यह सारी चीज़े मिल जाती है और इधर भी यह सारे ports मिल जाते हैं तो यह है दोस्तों मेरा laptop traveling के दौरान काम आने वाला macbook pro 15 inches और I think बस यह बहुत सारा समान है अगर मैं आपको दि यह है दोस्तों नीचे एक और tripod तो यह वो चीज़े हैं बाकी तो यह सारा समान है आपके सामने और यह है मेरे backpack से निकलने वाली चीज़ें दोस्तों फिलाल इस वीडियो में इतना ही मुझे उमीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको तो आपने इस वीडियो पता लाइक शेयर नहीं किया है तो लाइक बिर दिए शेयर भी कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना काफी इंट्रेसिंग टेक वीडियो लेके आता रहता हूं फिलाल के लिए इतना है दोस्तों जैह हिंद वन्दे मात्रम